Welcome back. पहले बार आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि ये वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है। और आज का जो मेन टॉपिक है, कैसे आप आपका बिजनेस के लिए लीड जनरेट कर सकते हो। फ्रेंड, हाँ, सारे दुनिया यही पीछे भी लगे हैं, कैसे आप आपका बिजनेस के ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर ले सकते हो आपकी वेबसाइट के अंदर, नहीं तो आपका जो मिशन है वो कैसे ऑनलाइन के द्वारा आप पूरा कंप्लीट करेंगे। इस वीडियो लेक्चर क्लास है, पर मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ इस वीडियो के अंदर ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको साथ शेयर करूंगा, I hope आपको कीवर्ड की जो नॉलेज था वो पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और आप जानते हैं कि चुटकी में आप गूगल एड्स कैंपेन क्रिएट कर सकते हो, और एड कैंपेन क्रिएट करने के लिए गूगल खुद भी कहते हैं कि सिर्फ 2 मिनट भी नहीं लगता है। मैगी के जो मैगी बनाता हो ना, उसके बहुत जल्दी से आप एक एड कैंपेन क्रिएट कर सकते हो। तो फ्रेंड, इतना फास्ट एड कैंपेन क्रिएट करने के आपको फायदा क्या है? एड कैंपेन क्रिएट करना आसान है, इजी है, बहुत ही इजी है, पर आपका जो गोल है, आपका जो टारगेट है वो कैसे पूरा करेंगे, ये सारे चीज और नॉलेज आपको जरूर होना चाहिए, नहीं तो आप एड कैंपेन क्रिएट नहीं कर पाएंगे। एड कैंपेन क्रिएट करने का मतलब आप एड कैंपेन जरूर क्रिएट कर लेंगे, कीवर्ड भी आप सही तरीके से सिलेक्ट कर लेंगे, पर जो आपको रीजन है, जो बिजनेस है, जो लेकर आना है, जो आपको सेल चाहिए, वो सेल्स करने के लिए आपको क्या करना होगा, कौन सा कीवर्ड आपको चूज करना होगा। क्या आपका कंपटीटर जो कीवर्ड सिलेक्ट कर रहे हैं आप उसके पीछे भागने से वजह से आप भी क्या वही सेम कीवर्ड आप पसंद कर रहे हो? नहीं, it is not good practice for your Google Ads campaign. आप एक पीपीसी एक्सपर्ट बनने के लिए मेरा वीडियो देख रहे हो, राइट? आप एक प्रोफेशनल तरीके से काम करना चाहते हो, आपका बिजनेस के अंदर ज्यादा से ज्यादा लीड लेना चाहते हो, और ये जानने के लिए आपको google adwords tutorial class को साथ जुड़ना ही होगा और मेरा जो चैनल है वो जरूर सब्सक्राइब करना होगा। ये वीडियो आप लाइक करके रखिए, क्योंकि इन फ्यूचर आप लाइब्रेरी में जाके आपका पुराना वाला जो देखने वाला वीडियो था वो ढूंढेंगे तो मेरा वीडियो जरूर मिल जाएंगे। तो कैसे एक नॉर्मल यूजर अगर आपका सर्विस लेना चाहते हैं, एकदम पक्का हो गया कि वो बंदा आपका सर्विस लेगा ही लेगा, तो वो कैसे गूगल की प्लेटफॉर्म यूज करके आपका साथ कांटेक्ट करने वाला है, या आपका सर्विस लेना वाला है, या आपका जो फॉर्म टारगेट, जो आपका पीडीएफ टारगेट, जो आपको फाइल भेजने का, जो आपको सर्विस देने का, वो कैसे ले सकते हैं। और ये सारे डिटेल्स मैं आपको साथ शेयर करूंगा पूरा टेक्निकली। आप जानते हो कि मैं ज्यादा से ज्यादा डेस्कटॉप के अंदर ही शेयर करता हूँ। और फ्रेंड, एक छोटा सा डिटेल्स मैं आपको बता दूं, मैं एक प्रोफेशनल गूगल एड एक्सपर्ट हूँ, मैं पीपीसी कैंपेन चलाता हूँ कोई भी बिजनेस के लिए। अगर आपका बिजनेस के लिए आपको लगता है कि हाँ मैं आपका बिजनेस के लिए गूगल एड्स कैंपेन क्रिएट करूँ, तो आप मेरा साथ बातचीत कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, तो जानते हैं एक नॉर्मल यूजर और जो एड कैंपेन चलाते हैं, जो लोग एक्चुअली जो सारे इंडस्ट्री जो फॉलो करते हैं कि मुझे एक एड कैंपेन चला दो, उसको रिक्वेस्ट करते हैं और वो कैसे तरीके से एड कैंपेन क्रिएट करता है। अगर आप टेक्निकली बैकग्राउंड से नहीं हो, आप आपका बिजनेस के एड कैंपेन नहीं चला सकते हो, तो भी हो सकता है कि आपने पहली बार जो गलती करते हो वो क्या होता है। लोग ज्यादा से ज्यादा लिखते हैं पैकर्स एंड मूवर्स, अगर ये लिखते हैं तो मेरा एड शो हो जाए। जैसे फॉर एग्जांपल बहुत सारे कंपनी जो है यहाँ पर पैकर्स एंड मूवर्स के लिए ही एड कैंपेन चलाया है। हो सकता है कि आपका भी बिजनेस पैकर्स एंड मूवर्स के लिए ही है, राइट। हो सकता है आपका रेस्टोरेंट का बिजनेस है, हो सकता है आप एक TV repair, washing machine repair या टेक्नोलॉजी या टेक सपोर्ट के ऊपर काम करते हो, हो सकता है आपका होम लोन के बारे में आप काम कर रहे हो। ये सारे चीज लेकर जो आप काम करने के जो तरीका है उसका अलग अलग कीवर्ड होता है, एक अलग अलग सिस्टम के मुताबिक और बिजनेस के मुताबिक। पर आप कैसे कीवर्ड सिलेक्शन करेंगे? मान के चलिए आपने पैकर्स एंड मूवर्स ये कीवर्ड आपने सिलेक्शन किया, क्योंकि इसमें अगर कंपटीशन या ट्रैफिक देखा जाए तो बहुत ज्यादा होगा। लगभग मैंने चेक किया था, इसके अंदर आपको 100K तक आपको ट्रैफिक मिल जाएंगे। पर यहाँ पर छोटा सा मैं एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ, क्या ये पैकर्स एंड मूवर्स जब भी लिखेंगे तो कोई लोकेशन भी मेंशन नहीं है, राइट? कोई कंटेक्ट नंबर और ढूंढना चाहते हैं या कुछ भी इंफॉर्मेशन या क्या करना चाहते हैं, कुछ लिस्ट लेना चाहते हैं या कुछ जानना चाहते हैं या कुछ पढ़ना चाहते हैं, ये कीवर्ड के अंदर एग्जैक्टली कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है। तो ये कीवर्ड को क्या कहते हैं, एक कीवर्ड जो सिस्टम है, जो अलग अलग जो कैटेगरी है, कैटेगरी वाइज एक पैकर्स एंड मूवर्स सिर्फ अगर कोई लिखता है तो ये इंफॉर्मेशन या एंगेजमेंट बढ़ाने के लिए या अवेयरनेस बढ़ाने के लिए ये कीवर्ड को चुना जाता है। तो आपका वेबसाइट के अंदर आप क्या ज्यादा ट्रैफिक लेना चाहते हो या ब्रांडिंग करना चाहते हो या हो सके कि आप ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक जनरेट करना चाहते हो आपको वेबसाइट के अंदर, तो ये आप ले सकते हो। पर अगर मान के चले आपने एक छोटा सा वेबसाइट आप स्टार्ट किया है, आप छोटा सा एक स्मॉल बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं और आपको लगता है कि मेरा शुरुआती कुछ क्लाइंट मिल जाए, चाहे वो पैसा भी कम हो और मैं एड कैंपेन के ऊपर मैं ज्यादा पैसा खर्च नहीं करना चाहता हूँ। फ्रेंड, ये पैकर्स एंड मूवर्स जो सिर्फ ओनली कीवर्ड है ना, ये अवेयरनेस कीवर्ड है और इसमें ज्यादातर लोग एड इसलिए चलाते हैं क्योंकि उसको ब्रांडिंग वैल्यू बढ़े, उसका अवेयरनेस बढ़े, उसका ट्रैफिक ज्यादा आ जाए। इसमें उसको बिजनेस मिले या ना मिले इसमें कोई फर्क नहीं पड़ते। पर अगर आप एक छोटा सा स्मॉल बिजनेसमैन होंगे तो आपको तरीका क्या होगा, एक नॉर्मली फास्ट यूजर आकर क्या ढूंढना चाहता है, पैकर्स एंड मूवर्स क्यों लिख रहा है, क्यों, ये आपको पहले सवाल होना चाहिए। पैकर्स एंड मूवर्स सर्विस वो इसलिए लिखता है क्योंकि आपको साथ कांटेक्ट करना चाहते हैं, आपको प्राइजेस जानना चाहते हैं, आप कैसे सर्विस देता हो, ये सारे चीज जानना चाहते हैं। और ये सारे चीज जानने के लिए एक नॉर्मल यूजर अगर आपको साथ कांटेक्ट करना चाहते हैं तो ये ऐसे ही तरीके से लिखेंगे, packers and movers contact number in Bangalore, in Pune, in Hyderabad. मतलब वो बैंगलोर के अंदर पैकर्स एंड मूवर्स कंपनी का कांटेक्ट नंबर वो लेना चाहते हैं because वो कांटेक्ट करना चाहते हैं, आपको साथ बात करना चाहते हैं, आपको साथ काम करना चाहते हैं, आप जो सर्विस देना चाहते हो वो सर्विस वो लेना चाहते हैं। इसीलिए क्या होता है, packers and movers contact number in Bangalore, ये जो कीवर्ड है ये आपका लीड के लिए बेस्ट है।
राइट फ्रेंड, मैं आपको कहता हूं ये एक लीड कीवर्ड है, राइट, लीड कीवर्ड। ये आपको समझना होगा कि कौन से वाला कीवर्ड के अंदर लीड छुपा है, कौन से वाला कीवर्ड के अंदर आपका पैसा छुपा है, आपका इंफॉर्मेशन छुपा है, कौन से वाला कीवर्ड के अंदर आपको बिजनेस छुपा है, जो कीवर्ड के अंदर अगर आपको रैंक हो जाएगा तो आपको बिजनेस मिलेंगे। फ्रेंड, आप खुद ही कंपेयर करिए, खुद ही कंपेयर करिए। अगर मैं सिर्फ पैकर्स एंड मूवर्स लिखूंगा, राइट, पैकर्स एंड मूवर्स, ये अगर मैं यहां पर लिखता हूं तो क्या इसमें सबसे बेस्ट ऑफ बेस्ट कौन सा वाला कीवर्ड अगर यूजर सर्च करते तो सबसे ज्यादा बिजनेस कौन सा कीवर्ड के अंदर आपको मिल सकते हैं। अब एक यूजर नॉर्मली क्लियर कर दिया है कि मुझे पैकर्स एंड मूवर्स की कांटेक्ट नंबर चाहिए, मैं उसको साथ बात करना चाहूंगा, इसीलिए वो लिखा, मेंशन किया है कांटेक्ट नंबर, राइट। अगर ये यहां पर लिखता है कि पैकर्स एंड मूवर्स तो ये इंफॉर्मेशन है। अगर और एक लीड के बारे में आप जानना चाहते हो तो packers and movers company ADDRESS in Bangalore. Friend, ये क्यों लिखा packers and movers company address in Bangalore? क्योंकि वो जानना चाहते हैं कि पैकर्स एंड मूवर्स कंपनी की एड्रेस जो है वहां पर विजिट करना चाहते हैं या कांटेक्ट करना चाहते हैं या बात फेस टू फेस करना चाहते हैं, वो शिफ्टिंग के बारे में, उसका जो प्रोडक्ट है वो एक जगह से दूसरा जगह में शिफ्टिंग करना चाहते हैं, ये सारे रिलोकेशन के बारे में जो करना चाहते हैं काम, तो वो उसको साथ बात करके, फेस टू फेस बात करके उसका जो काम या सर्विस वो आपसे लेना चाहते हैं। तो it is call for leads. तो ऐसा ही तरीके से आपको एड कैंपेन चलाना चाहिए। फ्रेंड, आप देख सकते हैं इसमें भी एड चल रहे हैं, राइट, और इससे भी एड चल रहे हैं। हाई कंपटीशन कीवर्ड चूज करके आप आपका बिजनेस के एड कैंपेन मत चलाइए, क्योंकि इसमें आपको क्या होता है, पैकर्स एंड मूवर्स सिर्फ अगर आप कीवर्ड लिखेंगे तो हाई कंपटीशन कीवर्ड सर्च करेंगे, प्राइस आपको महंगा देना होगा, पर आप कंफर्म नहीं हो कि आपको बिजनेस मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। नंबर वन, अगर इसमें कंपेयर करें तो दिखा जाए एक लॉन्ग टेल कीवर्ड अगर आप लेंगे, packers and movers company address in Bangalore या packers and movers company contact number in Bangalore with address या कुछ भी लिखता है तो ये आपको बिजनेस देता है, चाहे इसमें थोड़ा सा आपका कंपटीशन कम हो या ना हो, राइट। आप देख सकते हैं इसमें कितना बड़े कंपटीशन है और इसमें कितना बड़ा कंपटीशन नहीं है, राइट, इसमें कंपटीशन नहीं है। तो आप सोच रहे हो कि मेरा शॉप के अंदर बहुत सारे विजिटर आ जाएंगे तो मतलब मेरा बिजनेस ज्यादा होगा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। बहुत सारे ऐसे यूजर आते हैं कि सिर्फ के सिर्फ आपका वेबसाइट की इंफॉर्मेशन पढ़ना चाहता है, अगर कोई ये लिखता है कि Agarwal package versus VRL package, ये दोनों कंपेयर करते हैं, तो वो कंफर्म हो चुका है कि वो अग्रवाल से सर्विस लेंगे या VRL के सर्विस लेंगे। अगर ऐसा ही कीवर्ड आप लिखेंगे तो आप वहां पर एड कैंपेन चलाकर आपका बिजनेस को टॉप पेज में अगर लेकर आते हो तो उसका थोड़ा सा मैनिपुलेट आप कर सकते हो आपका बिजनेस वेबसाइट की द्वारा, क्योंकि एक यूजर जब कंफर्म हो चुका है कि वो दोनों के अंदर वो कंपेयर करे, तब बीच में जाके आप खुद बातचीत करो, तो ये भी आपको एक लीड है। तो अगर मैं यहां पर लिखूं आईफोन, जैसे आईफोन वर्सेस सैमसंग मॉडल 10, तो मैंने यहां पर AC लिखा, राइट। आईफोन की एक मॉडल आता है AC, तो आईफोन AC versus Samsung S10e, ये दोनों कंपेयर करना चाहते हैं। तो एक यूजर दोनों इंफॉर्मेशन ले चुका है मार्केट के अंदर कि आईफोन AC वो भी वो पता है उसका क्या है और सैमसंग AC वो भी पता है, पर ये दोनों कंपेयर करने के बाद क्या रिजल्ट आएगा, एक जो अनबॉक्सिंग करते हैं वो कौन सा वाला रेफर करना चाहते हैं, उसी हिसाब से आपको वो प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं। तो एक यूजर इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं। फ्रेंड, आपने इतना तक वीडियो देख लिया तो आपको पूरा कंसेप्ट आ गया कि आपके कीवर्ड के अंदर आपको क्या देना है। फ्रेंड, अगर आप बुक सेल करना चाहते हो तो free PDF download, right, download site, ये PDF ढूंढना चाहते हैं, कौन सा, in Bengali story, in Bengali story, right, free PDF book download in Bengali. Friend, अगर आप बुक सेल करना चाहते हो तो ये वाला साइट के जाकर भी आप आपका एड कैंपेन चला सकते हो, चाहे उसका वेबसाइट की ओनर जो है वहां पर कॉल करके आपका बिजनेस की जो एड्स है वो भी आप दे सकते हो। ऐसा हमेशा बात नहीं है कि सिर्फ के सिर्फ आप गूगल एड्स के ऊपर आप एड कैंपेन चलाओ, राइट। ये होता है बिजनेस और मार्केटिंग। फ्रेंड, I hope कि आपकी लीड जो जनरेट करता है, जो कीवर्ड के आपको बिजनेस मिल सकते हैं, वो कैसे तरीके से आपको ढूंढना चाहिए, ये मैंने आपको पास शेयर कर दिया। अगर आपको लगता है कि हाँ मैं ऐसा ही तरीके से आपको वीडियो शेयर करूं तो प्लीज कमेंट करके बता दीजिए ये वीडियो आपको कैसा लगा, बुरा लगा तो जरूर लाइक कर दीजिए। और हाँ, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए, मैं ऐसा ही शानदार इंफॉर्मेशन मेहनत करके मैं आपको ले दे दूंगा, प्रॉमिस। फ्रेंड, thank you, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।